हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका हमारी इस न्यू वीडियो में। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप CapCut में कैसे green screen लगा सकते हैं या फिर green screen को कैसे हटा सकते हैं बैकग्राउंड में से। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं अपना CapCut ओपन कर लेता हूँ। ये CapCut ओपन हो रहा है। तो जैसे कि आप ऊपर देख सकते हैं, मैंने फ़िलहाल इसमें कोई भी VPN कनेक्ट नहीं किया है, क्योंकि ये छोटे-मोटे चीज़ें इसमें बिना विदाउट VPN के भी कर सकते हैं हम। अगर आप करना चाहें तो VPN भी कनेक्ट कर सकते हैं, उससे आपके सारे फीचर्स ऑन हो जाते हैं, क्योंकि CapCut इंडिया में बैन है। तो फ़िलहाल के लिए मैं आपको सिर्फ green screen करके दिखाऊंगा, इसलिए मैंने ऑन नहीं किया है। और अगर आपके में, अगर आपका VPN वो CapCut नहीं चल रहा है, आपके में नो इंटरनेट कनेक्शन प्रॉब्लम दिखा रहा है, तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा कि आप उसको कैसे सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको न्यू प्रोजेक्ट से एक प्रोजेक्ट ले लेना है। जैसे फ़िलहाल के लिए मैं यहाँ से एक वीडियो ले लेता हूँ। फ़िलहाल के लिए मैंने ये फ़ोटो सिलेक्ट कर लिया है, ऐड कर देता हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना होता है, यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ से इसकी जो एंडिंग में वाटरमार्क होता है, आप इसको यहाँ से हटा दीजिए कीजिए, और ये आपकी एकदम वीडियो ओरिजिनल हो जाती है, जिससे वही वाटरमार्क नहीं आता। उसके बाद आपको यहाँ पे ओवरले वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, जो कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करना है। फिर उसके बाद एड ओवरले पे फिर से क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे जो भी green screen आपको लगानी है वो यहाँ से सिलेक्ट कर लेनी है। मैं जल्दी से सिलेक्ट कर लेता हूँ। डाउनलोड कर लेना उसको आप पहले। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने ये green screen सिलेक्ट कर ली। अब मैं इसको एडजस्ट कर लेता हूँ। ये पूरी एडजस्ट हो चुकी है हमारी स्क्रीन के साथ। उसके बाद आपको यहाँ नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको कट आउट का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे थर्ड ऑप्शन दिखेगा chroma key का, इस पर क्लिक करना है। chroma key पे क्लिक करने के बाद आपको ये जो सर्कल आया है इस पर क्लिक करके इसको ग्रीन वाले एरिया में कर देना है, ताकि green screen हाइड हो सके। उसके बाद आपको इस पर क्लिक करना है इंटेंसिटी पे, और इसको हंड्रेड परसेंट कर लेना है, या फिर आप अपने हिसाब से कस्टम भी कर सकते हैं, और इसको भी हंड्रेड परसेंट कर देना है। इतना करने के बाद अगर आपको भी लगे, आपको अभी भी लगे कि इसमें थोड़ा ग्रीन ग्रीन आ रहा है या फिर कुछ ठीक से नहीं हुआ है, तो आप इसको कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं। मैं फ़िलहाल के लिए इतना कर लेता हूँ। और इसको अगर आपको लगे कि ये ग्रीन सी इसकी हाईलाइट्स आ रही हैं, तो उसके लिए आप और भी कर सकते हैं। आपको बैक आना है और यहाँ पे एडजस्ट पे जाना है।
एडजस्ट पे क्लिक करना है। एडजस्ट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कलर्स वाले ऑप्शन पे आना है, एच एस एल पे इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको जैसे कि इसका वाइट कलर है, इसका ब्लैक और वाइट, फिलहाल के लिए मैं इसमें से ग्रीन को सिलेक्ट करूँगा और ग्रीन को बिल्कुल हटा दूंगा इसमें से। ऐसे करके आप इसकी कलर की एडजस्टमेंट भी कर सकते हैं। अब देख सकते हैं, ओके कर देता हूँ। अब देख सकते हैं ये प्रॉपर green screen लग चुकी है और इसमें कोई भी ग्रीन कलर नहीं आ रहा है, ना साइडों में ना कहीं भी। अब आप मैं इसको प्ले करके दिखा देता हूँ। ऐसे करके दोस्तों आप भी अपने green screen लगा सकते हैं अपने CapCut ऐप पे। और उसको सिंपली डाउनलोड करने के लिए आपको सिंपली इस एरो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और फिर आपका एक्सट्रैक्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी और वीडियोस के लिए।